तो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है हमारे चैनल Gurukul E-School पर, जहां पर हम एक बिल्कुल ही नया वीडियो आप सभी के लिए लेके आए हैं। जो भी बच्चे हमारे आईटीआई के जो बच्चे हमारे चैनल से जुड़े हैं उन सभी को ये इन्फॉर्मेशन जो है हम सबसे पहले प्रोवाइड कराते हैं। कल जो हमने वीडियो बनाई थी वो डब्ल्यूसीआर रेलवे की तरफ से हमको जो है नोटिफिकेशन प्राप्त हुआ था, तो हमने फ़ौरन से वीडियो आपके लिए बना के आपके लिए पेश करी थी। और हमारे चैनल पे सबसे पहले और सबसे सटीक जानकारी आप सभी को मिलती है। आप सभी जानते हैं, जो भी नए बच्चे हमारे चैनल से जुड़ रहे हैं उनको भी मैं ये बात बता देता हूँ। और साथ में जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स होता है उसमें जो लिंक देते हैं हम डायरेक्टली आपको एप्लीकेशन का ही लिंक देते हैं। बाकी चैनल्स क्या हैं वो लिंक ले जाते हैं किसी और अपनी प्लेलिस्ट पे ले जाएंगे, वीडियोस पे ले जाएंगे, लेकिन हम जो है आपको डायरेक्टली आपको एप्लीकेशन लिंक देंगे, सटीक जानकारी देंगे, जेन्युइन जानकारी देंगे। तो आप सभी से अनुरोध है, जो नए बच्चे हमारे चैनल से जुड़े हैं उनके जो वीडियो के जो दाएं हाथ पे जो लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन बन के आ रहा होगा आप उसको जरूर से दबा दें, और हमारी वीडियो के जो बाएं हाथ पे जो लाइक का बटन है आप उसे भी ज़रूर से दबाएं। इस जो है लाल जो बच्चे हमारे चैनल पे पहले से हैं उनको ये लाल कलर का बटन दबाने की ज़रूरत नहीं, लेकिन जो बच्चे अभी-अभी हमारे चैनल से जुड़े हैं उनको ये लाल कलर का बटन ज़रूर से दबा देना चाहिए, क्योंकि आपके आईटीआई से संबंधित सभी स्टडी मटेरियल, सभी जॉब नोटिफिकेशन सबसे पहले हमारे चैनल पे आता है। और यही नहीं, आईटीआई के जितनी भी जो है आपकी कॉलेज से संबंधित जानकारी या सिलेबस से संबंधित जानकारी जो नोटिफिकेशन होता है वो सभी हमारे चैनल पे सबसे पहले आपको प्रोवाइड कराया जाता है। तो मैं आप सभी से कहूँगा कि आप सभी इस चैनल को सब्सक्राइब करें और प्लस आपके जो जितने भी दोस्त हैं उनको भी ये वीडियो शेयर करें और उनसे भी कहें कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए देरी ना करते हुए इस जॉब नोटिफिकेशन को स्टार्ट करते हैं। ये जो नोटिफिकेशन हमारी आया है ये oil and natural gas corporation limited की तरफ से आया है, जो कि द्रोणागिरी भवन ONGC उड़ान प्लांट जो है आपका रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट में महाराष्ट्र के, वहाँ से जो है ये जॉब नोटिफिकेशन आया है और ये आईटीआई वालों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। देखिए नोटिफिकेशन की डेट थी 21 नवंबर और जो एप्लीकेशन जो है वो आपका होगा 23 नवंबर, यानी कि कल से जो है आपका ये एप्लीकेशन स्टार्ट होगा। और जो लास्ट डेट है वो है 5 दिसंबर 2022 तक इस एप्लीकेशन की जो है लास्ट डेट है। तो इसी बीच में, इसी दौरान में आपको जो है अपना एप्लीकेशन फिल कर लेना है। तो इसमें कौन-कौन से ट्रेड जो है मांगे गए हैं और सीट्स क्या हैं मैं बता देता हूँ। सेक्रेटरियल असिस्टेंट की 5 हैं, कोपा ट्रेड के जो बच्चे हैं उनके लिए 5 सीटें हैं, इलेक्ट्रीशियन के लिए जो है 9 सीटें हैं, फिटर के लिए जो है 7 सीटें हैं, मशीनिस्ट के लिए 3 सीटें हैं, ऑफिस असिस्टेंट के लिए 14 सीटें हैं, अकाउंटेंट के लिए 7 हैं, वेल्डर के लिए 3 हैं, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक के लिए 3 हैं, लेबोरेटरी असिस्टेंट जो कि केमिकल प्लांट में जो है पोस्ट निकली उसके लिए 2 पोस्ट हैं, refrigeration and air conditioning mechanic के जो बच्चे हैं उनके लिए 2 पोस्ट हैं, वायरमैन के लिए 2 पोस्ट हैं और प्लम्बर के लिए देखिए तो दो दो पोस्ट हैं। तो कुल मिला के इनने 64 पोस्टें जो है निकाली हैं। जो candidate, a candidate is to choose and can apply for one trade, यानी कि कोई जो भी कैंडिडेट है वो किसी एक ट्रेड में ही अप्लाई कर सकता है।
इसमें देखिए और लिखा हुआ है, इसमें वही जो डेट्स ऊपर लिखी हुई थी वही मैंने आपको बताया था कि 23 नवंबर 2022 से स्टार्ट होगा, 5 दिसंबर 2022 को ये ख़त्म हो जाएगा। इसके बाद जो है, जो नेम ऑफ वर्क सेंटर है वो ONGC उरान सेंटर पे है और आपका जो है ये महाराष्ट्र में है और कॉरस्पॉन्डिंग डिस्ट्रिक्ट्स यानी कि all districts of Maharashtra. Age criteria क्या है? मिनिमम आपकी जो एज है वो है होनी चाहिए 18 साल और मैक्सिमम जो है वो है 28 साल जो है आपकी होनी चाहिए 5 दिसंबर 2022 तक। इसका मतलब ये है कि 5 दिसंबर उन्नीस सौ चौरानवे से पहले, 5 दिसंबर उन्नीस सौ चौरानवे और 5 दिसंबर 2004 के बीच में वो कैंडिडेट का जो है जन्म हुआ होना चाहिए। बाकी एज रिलैक्सेशन तो सभी के लिए है। क्वालिफिकेशन और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात कर लें तो सेक्रेटरियल असिस्टेंट में आईटीआई के जो बच्चे हैं जो सेक्रेटरियल प्रैक्टिस और स्टेनोग्राफी वाले हैं उनके लिए ये सेक्रेटरियल असिस्टेंट की पोस्ट है। कोपा ट्रेड के लिए जो है वो आईटीआई में जिन्होंने कोपा में किया हुआ है आईटीआई उनके लिए है। इलेक्ट्रीशियन के लिए इलेक्ट्रीशियन ट्रेड है, फिटर के लिए फिटर, मशीनिस्ट के लिए मशीनिस्ट और वेल्डर के लिए वेल्डर ट्रेड है, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक के लिए इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक, लेबोरेटरी असिस्टेंट, ऐसे ही सारी ट्रेडें हैं। वायरमैन में वायरमैन, प्लम्बर में प्लम्बर ट्रेड। तो जिनके भी आईटीआई इन ट्रेडों में है वो इन्हीं पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं बच्चे। इसमें देखिए जैसे लिखा है ना कि इसमें जो आपका आईटीआई है या फिर टेक्निकल इंस्टीट्यूशंस है एसबीटी के अंदर या एनसीवीटी के अंदर अंडर वाले, वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद अगर हम बात करें तो ड्यूरेशन ऑफ ट्रेनिंग क्या है, 12 मंथ्स, यानी कि एक साल की आपकी जो है ये ट्रेनिंग है। स्टाइपेंड क्या दिया जाएगा, तो स्टाइपेंड की अगर मैं बात करूं तो ट्रेड अप्रेंटिसेस यानी कि जो 1 ईयर के आईटीआई वाले हैं उन्हें सात हज़ार सात सौ रुपये पर मंथ जो है स्टाइपेंड मिलेगा। 2 ईयर आईटीआई वाले जो हैं उनको आठ हज़ार पचास स्टाइपेंड मिलेगा और जो डिप्लोमा वाले हैं उनको आठ हज़ार जो है स्टाइपेंड पर मंथ मिलेगा। इसके बाद द ट्रेनी जो है कोई भी टी ए डी ए या बोर्डिंग या लॉजिंग एक्सपेंस के लिए एलिजिबल नहीं है और जो ट्रांसपोर्टेशन है वो भी खुद जो है ट्रेनी को बियर करना पड़ेगा। सिलेक्शन की बात करें तो सिलेक्शन जो है आपका जैसे ही आप फॉर्म भरोगे ना तो आपका जो आईटीआई में जो मार्क्स हैं या फिर आपके जो डिप्लोमा में मार्क्स हैं या फिर जो डिग्री में मार्क्स हैं उसके जो है आधार पे मेरिट जो है बनाई जाएगी और उसके हिसाब से आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए वहाँ पे बुलाया जाएगा। उसके बाद ये सारी कुछ जनरल कंडीशंस हैं, ये सारी आप जनरल कंडीशंस पढ़ लीजिएगा। मैंने जो है इस नोटिफिकेशन का जो आपका यहाँ वीडियो के जो राइट हैंड साइड पे जो एरो का बटन है वहाँ एक डिस्क्रिप्शन बॉक्स खुल के आएगा, तो वहाँ पे मैंने आपको _Application_Link भी दे रखा है, प्लस इस नोटिफिकेशन का लिंक भी दे रखा है, तो आप डायरेक्टली इस नोटिफिकेशन को वहाँ से डाउनलोड करके पढ़ भी सकते हो और जो एप्लीकेशन का जो मैंने लिंक दे रखा है उस एप्लीकेशन के लिंक पे क्लिक करके आप वहाँ से अप्लाई कर सकते हो।
तो ये सभी सारी जो कंडीशन है, कैसे अप्लाई करना है, पेपर बेस्ड एप्लीकेशन कोई भी एक्सेप्ट नहीं होगी, सभी जो है केवल ऑनलाइन एप्लीकेशन जो है इस लिंक से आपकी जो है अप्लाई होंगी। ये जो लिंक है ये मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रखा है, तो वहाँ से आप इसको जो है ले लीजिएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स से और उस पर क्लिक करके आप अप्लाई कर दीजिएगा। दो स्टेप है, पार्ट वन और पार्ट टू रजिस्ट्रेशन के, ध्यान रखिएगा। पार्ट वन में आपका जो है बेसिक डिटेल्स, नेम, कैटेगरी वगैरह वगैरह आपका जो है फिल होगा और पार्ट टू में आपकी जो है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो नॉर्मल होती है वो आपकी जो है होगी और प्लस आपके फोटोग्राफ और सिग्नेचर जो है अपलोड होंगे। ज्वाइनिंग और वेरिफिकेशन के बाद बारे में बता दूं तो verification of original document shall be done prior to joining on a specific date, यानी कि आपका जो मेरिट लिस्ट बनाई जाएगी उससे पहले आपका जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की डेट आपको बताई जाएगी, वहां पे जाके आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करना होगा। उसके हिसाब से आपकी जो है लिस्ट तैयार होगी और फिर उसके हिसाब से आपको ज्वाइनिंग दी जाएगी। इंपॉर्टेंट डेट्स की अगर मैं बात करूं तो देखिए 18 नवंबर को ये नोटिफिकेशन आया था हमारे पास। ओपनिंग एप्लीकेशन यानी 23 तारीख से जो है ये एप्लीकेशन खुल जाएगा और 5 दिसंबर तक ये खुला रहेगा। रिजल्ट जो है आपका, जो आपकी जो मेरिट लिस्ट का जो रिजल्ट होगा या सिलेक्शन जो रिजल्ट होगा 12 दिसंबर को लिस्ट आ जाएगी और कंफर्मेशन जो है कैंडिडेट से रिसीव करने की जो है 13 से 19 के बीच में आपका कंफर्म हो जाएगा इसमें जो है ज्वाइनिंग। तो ये सारी चीज़ें इसमें हैं। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण नोटिफिकेशन है, मैं तो कहूँगा आप सभी को इसमें अप्लाई करना चाहिए। कोई भी अगर दिक्कत है, कोई भी नोटिफिकेशन में ऐसी जानकारी जो आपको ना समझ में आई हो तो वो हमसे कमेंट सेक्शन में जाके आप पूछ सकते हैं। आप सबके सभी कमेंट्स के रिप्लाई हम देंगे आपको। और चैनल वाले आपको रिप्लाई नहीं देते, लेकिन हम जो है आपको, हमारे चैनल जो है आपको तुरंत रिप्लाई देगा उसका। तो आप सभी जो है इस वीडियो के जो दाएं हाथ पे जो लाल कलर subscribe का बटन है उसे दबाना बिल्कुल ना भूलें और प्लस जो बाएं हाथ पे जो लाइक का बटन है उसे भी दबाना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए नेक्स्ट नोटिफिकेशन के साथ नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।